अगर आप सर्दियों में पाना चाहते हैं निखरी हुई चमकदार तवचा तो ये वीडियो है आपके लिए हमारे चहरी की स्किन बाकी बॉडी पार्ट से पतली और सेंसिटिव होती है जिस वज़े से इसे एक्स्ट्रा केर की ज़रूरत पड़ती है एस्पेशली सर्दियों में स्किन वैसे ही बेजान सी और रूखी सूखी होने लगती है लेकिन अब और नहीं इस वीडियो में आपसे शेर करूँगा एक बहुत इफेक्टिव रेमेडी सिर्फ तीन इंग्रीडियेंट्स जिसके एक ही यूज से आप पाएंगे खिल खिलाती हुई तवचा इसे मेन और विमेन दोनों ही यूज कर सकते हैं तो देर किस बात की आईए शुरू करते हैं सर्दियों का अपना ही मज़ा है लेकिन स्किन के लिए थोड़ा सा टफ टाइम होता है क्योंकि ठंडी हवाएं और हुमिडिटी स्किन से मॉश्चर को खीच लेती है इसी वज़े से सर्दियों में अक्सर ही चहरा बेजान सा होने लगता है और इस बात में कोई शक नहीं कि excessive pollution, sun exposure और extreme weather conditions से हमारी स्किन अपना natural skin tone खोकर dark और dull होने लगती है और अगर आप उन so-called fairness creams के भरोसे हैं तो आप सिर्फ अपना वक्त और पैसे ही बरबाद कर रहे हैं So इस वीडियो में मैं आपसे share करूँगा एक बहुत ही effective home remedy जो आपके skin के pores में दबी गंदगी को बाहर निकालेगी पोशक तत्वों से skin को नरिश करेगी और सिर्फ एक यी बार यूज करने से आपको अपनी skin tone और glow में significant difference दिख जाएगा Basically ये एक homemade night cream है जिसके लिए आपको चाहिए बस 3 simple ingredients सबसे पहले एक चमच glycerin का ले लें Glycerin skin को hydrate कर dryness को हटाने में काफी effective होती है ये antimicrobial है जिसकी वज़े से ये skin को harmful bacteria से बचाती है और skin को soft भी करती है Glycerin आपको बड़ी असानी से किसी भी chemist की shop से मिल जाएगी Next आपको चाहिए एक चमच pure गुलाब जल गुलाब जल आयरविदिक skin remedies में हजारों सालों से यूज किया जाता रहा है Antioxidants से भरपूर होने की वज़े से ये skin का natural glow बढ़ाता है क्योंकि ये anti-inflammatory है तो ये acne को भी जड़ से खतम करता है Finally आपको चाहिए एक चमच नीमबू का रस नीमबू में vitamin C भरपूर होने की वज़े से damaged skin cells को repair करता है और चहरे पे जूरियां और धबों को कम करने में भी सक्षम है तो जैसे आपने देखा तीनों ingredients को same ratio में ही लेना है अच्छे से mix कर लें और रात को सोने से पहले चहरा दोने के बाद एक cotton ball से इस mixture को अपने पूरे चहरे पे अच्छे से लगा लें बस फिर क्या अराम से सो जाएं और ये powerful combination आपके चहरे पे काम करता रहेगा और अगली सुभाई आप result को देखकर एक बार तो हैरान ही हो जाएंगे आपका चहरा जादा चमकदार हो जाएगा ऐसा इसली कुँगी ये तीन ingredients के mixture से जो अंदेखी गंदगी आपके चहरे पे थी वो निकल जाएगी वैसे तो ये ingredients आपको बड़ी असानी से मिल जाएंगे लेकिन फिर भी आपकी convenience के लिए मैंने description box में इनका link दे दिया है आप इस homemade night cream को हर रोज रात को लगा कर सो सकते हैं especially winters में तो बहुत ही कारगर है आप चाहें तो तीनों ingredients को एक साथ एक airtight bottle में एक हफते के लिए बंद करके भी रख सकते हैं बस ratio का ध्यान रखें इस remedy की effectiveness पे मुझे कोई शक्त नहीं मैंने खुद अपने मम्मी को देखा है जो हर सरदी अपने night care routine में सिर्फ इसी remedy का ही इस्तेमाल करते हैं इस सरदी ज़रूर ट्राइ करें और अपने results comment section में बताना ना भूलें दोस्तो अगर आपको ये वीडियो helpful लगी तो please like ज़रूर करते ना अगर आप एक toxin free face wash और face mask खरीदने की सोच रहे हैं तो मामा अर्थ का newly launched vitamin C face wash और face mask बहुत अच्छा option है मामा अर्थ का face mask, vitamin C, kaolin clay, skin tone को improve करने में helpful है मामा अर्थ vitamin C face wash healthy युक्त है और skin friendly भी है important ये है कि इन दोनों ही products में कोई भी harsh chemicals नहीं डाले हुए इन दोनों products को सभी skin types के men और women use कर सकते हैं ये दोनों ही products की manufacturing भारत में ही हुई है मामा अर्थ का vitamin C face wash और vitamin C face mask खरीदने के लिए description box में दिये link को क्लिक कीजिए discount coupon लगाना ना भूलें जिससे आपको मिलेगा 21% off तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अब आप मेरे काम को join button क्लिक करके भी support कर सकते हैं प्लीज इस चैनल को subscribe करना ना भूलना बेल आइकन को भी दबा देना ताकि जब भी मैं अपनी अगली वीडियो डालूं आपको पता चल जाए आप मुझे instagram पर भी follow कर सकते हैं My name is Vivek, I thank you so much for watching